हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं BA part two history honours paper fourth. दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन का बटन दबा दे, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं क्वेश्चन, जो कि यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर आपको जहां से भी मिल जाए आप उसे याद कर लें। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करें क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन होगा, द्वितीय विश्व युद्ध के कारणों की विवेचना करें। द्वितीय विश्व युद्ध के कारणों की विवेचना करें। दूसरा क्वेश्चन है, वर्साय की संधि के प्रावधानों का विश्लेषण करें। वर्साय की संधि के प्रावधानों की का विश्लेषण करें अथवा वर्साय की संधि पर संक्षिप्त निबंध लिखें। वर्साय की संधि के प्रावधानों का विश्लेषण करें अथवा वर्साय की संधि पर संक्षिप्त निबंध लिखें। तीसरा क्वेश्चन है, जर्मनी के एकीकरण पर एक निबंध लिखें। जर्मनी के एकीकरण पर एक निबंध लिखें अथवा जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका की विवेचना करें। जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका की विवेचना करें। चौथा क्वेश्चन है, सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति में दार्शनिकों की भूमिका तथा क्रांति के स्वरूप पर प्रकाश डालें। सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति में दार्शनिकों की भूमिका तथा क्रांति के स्वरूप पर प्रकाश डालें। पांचवा क्वेश्चन है, लीग ऑफ नेशन असफल क्यों हुआ, कारण बतावें। लीग ऑफ नेशंस असफल क्यों हुआ, कारण बतावें। छठा क्वेश्चन है, 1917 की रूसी क्रांति के कारणों की विवेचना करें। 1917 की रूसी क्रांति के कारणों की विवेचना करें। नौ नंबर का क्वेश्चन, संविधान सभा के कार्यों का मूल्यांकन करें। संविधान सभा के कार्यों का मूल्यांकन करें। दसवां क्वेश्चन, मेटरनिख व्यवस्था पर निबंध लिखें। मेटरनिख व्यवस्था पर निबंध लिखें। ग्यारहवां क्वेश्चन है, फ्रांस की राज्य क्रांति के कारणों का उल्लेख करें। फ्रांस की राज्य क्रांति के कारणों का उल्लेख करें। बारहवां क्वेश्चन है, नेपोलियन के पतन के कारणों का विवरण दें। नेपोलियन के पतन के कारणों का विवरण दें। दोस्तों, यह था आपका बारह क्वेश्चन और इसका आंसर जहां से भी आपको मिल जाए उसको याद कर लें, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। दोस्तों, अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।